नमस्कार, Paddarmachail में एक बार फिर से स्वागत है। Paddarmachail जनता के हितों का ताबेदार एक बार फिर से आपके समक्ष एक नई रिपोर्ट के साथ हाजिर है। कहते हैं लोहे का स्वाद लोहार से मत पूछो, उस घोड़े से पूछो जिसके मुंह में वो लगाम रहती है। जी हाँ, ये पंक्तियाँ आज मुझे याद आ रही हैं जब मैंने बातचीत करी गांव चिट्टो के अंदर लोगों से कि सेहत सुविधा को लेकर के उनके पास क्या-क्या सुविधाएं उपलब्ध हैं यहाँ पर। जब हम यहाँ पर ये ज़मीनी हकीकत जानने के लिए आए तो हम अचंभित ये जान करके रह गए कि यहाँ पर पिछले 20-25 सालों से फंक्शनल एक सब सेंटर, एक डिस्पेंसरी के नाम से यहाँ पर सुचारू रूप से चालू तो है पेपर्स में, लेकिन ऑन ग्राउंड इसकी रियलिटी क्या है वो इन लोगों से बात करने के बाद हमने जाना। और हम इनसे बात भी करेंगे कि यहाँ का करंट स्टेटस और स्टेचर क्या है, क्या लोगों को ठीक टाइम पर डोलो, पैरासिटामोल जैसी सुविधाएं उपलब्ध होती हैं, क्या बच्चों का टीकाकरण होता है और क्या है सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर प्रॉपर स्टाफ इंगेज किया गया है या नहीं किया गया। जब हम बात करते हैं डीसी ऑफिस में जाकर के, डीसी ऑफिस से फ़ोन पर या साक्षात्कार उनका होता है फेस टू फेस, तब हमें ये ज्ञात पड़ता है कि वो कहते हैं कि जी हमारे पास स्टाफ की कमी है। जब हम बात करते हैं बीएमओ से या बीडीसी से या डीडीसी से या चुने हुए सभी नुमाइंदों से या किसी भी नुमाइंदे से बात करते हैं तो वह कहते हैं जी हमें पीछे से स्टाफ नहीं है। पीछे से अगर स्टाफ नहीं है तो फिर ये लोगों के लिए क्या आपने प्रबंध किया है? क्या लोगों को आपने ऊपर वाले के हवाले छोड़ा है या कैसे आपने उनकी सेहत सुविधा का ध्यान रखना है? इसी खास रिपोर्ट के साथ आज हम यहाँ पर आए हैं चिट्टो में, जहाँ पर ये छोटी सी डिस्पेंसरी एक छोटे से कमरे के अंदर बसाई गई है पिछले काफ़ी सालों से। और यहाँ पर लोकल यहाँ के एक वर्कर हैं जो यहाँ पर जब हम आए तो यहाँ पर बिल्कुल मौजूद थी। जी हाँ, बात करते हैं। नमस्कार, क्या हम अंदर आ सकते हैं?
जी आइए।
<clears throat> जी, क्या नाम है आपका?
निशा देवी।
निशा देवी।
जी।
आप फीमेल मल्टीपर्पज़ हैं शायद यहाँ पर?
जी जी।
आप यहीं की लोकल हैं, यहाँ की रेजिडेंट?
लोकल हैं, लोकल।
अच्छा अच्छा, आपकी ड्यूटी कब से है यहाँ पर?
मैं 2017 में आई हूँ।
2017 से। उससे पहले कौन था वो नहीं मालूम। अच्छा, आपको यहाँ पर मालूम है कितना स्टाफ वैसे होता है?
जब से मैं आई हूँ तो दो ही, ये एक थी वो 2018 में, अठारह सतारह अठारह में शायद वो रिटायर हो गए।
अच्छा।
हाँ, सोल के थे। उसके बाद फिर दो मल्टीपर्पज़ हम ही दो हैं, तो वो आजकल वो छुट्टियों पे हैं।
जी, दो फीमेल मल्टीपर्पज और एक medical assistant.
हाँ। जी।
जी हाँ, अपने दर्शकों को बता दें कि medical
medical assistant का नहीं है मुझे पता, फिर हैं भी कि नहीं है।
अच्छा।
दो मल्टीपर्पज़ हम काम कर रहे हैं।
जी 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 जी, होता यूँ है, लेकिन इससे पहले यहाँ पर medical assistant की पोस्ट थी और वो रिटायर हो गए हैं।
हाँ। दो हज़ार जी।
और वो जब से रिटायर हुए हैं उसके बाद से यहाँ पर कोई medical assistant की पोस्ट पे काबिज नहीं हुआ है।
जी। नहीं।
जी हाँ, अपने दर्शकों को ये छोटा सा समझा दें कि एक सब सेंटर के अंदर एटलीस्ट एक medical assistant रहता है, जिसके सानिध्य में, जिसके इंस्ट्रक्शंस के अंदर और जिसके जो है गाइडलाइंस के अंदर ट्रीटमेंट जो है किया जाता है। लेकिन यहाँ पर कब से आप, जब से आप यहाँ पर आए तब से आपने medical assistant नहीं देखा?
जी नहीं।
जी हाँ, जैसे कि निशा जी ने बताया, जो यहाँ पर फीमेल मल्टीपर्पज़ के तौर पे काम कर रही हैं चिट्टो गांव के अंदर। यहाँ पर हम लगा लें अगर लगभग कितने गांव होंगे यहाँ, कितने घर होंगे यहाँ पर, डेढ़ डेढ़ दो सौ के आसपास के घर हैं, बच्चे हैं, बूढ़े बुज़ुर्ग जवान हैं, हर एज के लोग यहाँ पर रहते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है उन्हें प्रॉब्लम्स भी आएंगी और ऐसे में वहाँ पर उनको ट्रीट करने के लिए फीमेल मल्टीपर्पज़ हैं। हालांकि ये एक मिसाल है, ये एक मिसाल है, हम अपने दर्शकों को बता दें कि जब हम आए तो यहाँ पर मौजूद थी और जब हमने लोकल से भी बात की तो उन्होंने बहुत भरे शब्दों में जो है उनकी प्रशंसा करी कि ये शाना बशाना रात को 24 इंटू सेवन हमारे लिए हाजिर रहती हैं, चाहे किसी को इंजेक्शन लगाने का काम हो, चाहे छोटे बच्चों का टीकाकरण करना हो। दूसरी इनके साथ एक और फीमेल मल्टीपर्पज़ है, सुनने में आया है कि वो मेडिकल लीव या किसी भी लीव पर हैं, which is an official permanent kind of leave, which is okay for us. लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ सोचने वाली बात यह है कि चिट्टो गांव, मचेल गांव, पलाली गांव, ये कुछ ऐसे गांव हैं जहां पर यात्रा की वजह से पूरे प्रदेश के मैप पर इनको देखा जाता है। लाखों की तादाद में श्रद्धालु आते हैं और आने वाले हैं। और अभी हमने यहाँ पर सप्लाई भी जो देखी है, बहुत पुरानी सप्लाई है और बहुत कम सप्लाई है। हालांकि सप्लाई लाने का, सप्लाई की मेंटेनेंस जो ये करने का जिम्मा जो होता है एक हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन या इस हेड ऑफ दिस डिस्पेंसरी का होता है, medical assistant. Medical assistant BMO साहब नमस्कार, आपको बता दूं सर कि यहाँ पर medical assistant की पोस्ट जब से लास्ट बंदा रिटायर हुआ यहाँ पर, तब से कोई medical assistant की जॉब है नहीं। यहाँ पर कोई बंदा यहाँ पर पोस्ट वैकेंट है नहीं है, कोई आया नहीं है। इसी दौरान हम बात करेंगे यहाँ पर कुछ दवाइयों की। हम ये दवाइयाँ जब देख रहे थे तो हमने देखा कि ये दवाइयाँ जो हैं वैसे तो हैं विद इन डेट है, यूजेबल हैं, लेकिन कुछ दवाइयाँ ऐसी भी हैं कि जो एक आध महीने के अंदर एक्सपायर होने जा रही है। उससे ये भी मालूम पड़ता है कि सप्लाई जो है वो आती है, आ, लेकिन अपडेटेड सप्लाई नहीं है। तो हमने निशा जी से ये भी मालूम करा कि वो खुद अपने पैसे दे करके, खुद ढो करके, लेबर दे करके या फेयर दे करके दवाइयाँ यहाँ तक लाती हैं। अच्छा, यात्रा को ध्यान में रख करके निशा जी, नई कोई सप्लाई आई है यहाँ पर?
जी नहीं, आने वाली है, बोल रहे हैं आने वाली जी।
आने वाली है, आपको कंफर्मेशन आने, स्टाफ वगैरह भी आएगा कुछ?
जी आ रहे हैं, स्टाफ भी आ रहा है।
अच्छा, स्टाफ भी आ रहे हैं।
हाँ, यात्रा के लिए आ रहे हैं।
यहाँ वही बात है, जब किसी को पता चल जाता है कि कोई आने वाला है तो तभी हमारे पूरे भारत देश के अंदर लगभग गांव में ऐसा होता है, रूरल इंडिया में, कि जब कुछ पता चलता है अफसरान वाला लोग आ रहे हैं, यात्रा वगैरह ऐसा कुछ हो रहा है, तब जा कर के सबके कान खड़े हो जाते हैं और सब लोग आ जाते हैं। बहरहाल ये थी सच्चाई यहाँ की डिस्पेंसरी की। और अब हम यहाँ पे कुछ लोकल मकामी बसनीकी लोगों से बात करेंगे, उनका क्या इस बारे में कहना है। राम राम जी मामा जी।
राम राम जी।
की हाल चाल है तू?
बस ठीक है ना जी।
अच्छा अच्छा, ते इठी डिस्पेंसरी कैद खाई नहीं भला इठ?
अरे मैं कोई पता नहीं जी, अब बीस भी गाँव ना।
बीह् पंजी साल तो बोल बोल।
ज़्यादा भवन है।
अच्छा अच्छा।
ज़्यादा नहीं जी।
ते मामा जी की है ना हाल चाल है? डॉक्टर डॉक्टर बने ने कहनी?
डॉक्टर कोई medical assistant अब तक कोई नहीं है, सिर्फ एक कोई ही नहीं ड्यूटी दी रही है।
निशा देवी।
है आप मतलब निशा देवी है, आप ग्रां है नहीं।
अच्छा, तो आज जपल जरूरत पीनी ते बुनी नहीं?
हाँ बिल्कुल जी सही है, नहीं झूठ न बोले।
दिन रात इठी बुनी?
बिल्कुल दिन रात नहीं, देर रात की कारण डबल है मुताबिक है साथ अंदर भी आन सकने, लेकिन नहीं अनकार कदी नहीं किया है जी।
ना मतलब जपल जरूरत बुनी ते अंदर गाय की भी तू आन सकने आने ना। अच्छा ठीक ठीक ठीक। तो होर इठ कहने medical assistant वगैरह कहने, डॉक्टर डॉक्टर कहने भी नहीं कहो तुसी?
ना बिल्कुल ना, बिल्कुल ना, बिल्कुल ना।
नहीं और ही नहीं अब तक।
ते पंच सरपंच कहने कैसी ते बलो थे ना तुसी?
ना जी ऐसी कैसे ते नहीं बोलो झूठ न बना ऐसी बोल।
अच्छा।
सते का आपा काम है ना ता बोल की ता बने से जब तक गबर न रोल न तस मम्मा का जब अस रोलो रे नहीं तने फिर तो क्या दिल तन। तन की सुनाया हाने अगर।
कोई जुकाम शुकाम लगना पेट खराब होना सुए शुए दी होने से कम भाई गए नहीं
हाँ हाँ जै के माल है ना तो ऐसा दी रहे हो।
अच्छा अच्छा।
बिल्कुल पहले ही मतलब ने दुआ एजनी ने पंद्रह सौ दुआ साल बिच एजनी। अब यात्रा आज रही हो ने इस दौरान थोड़ा बहुत फिर दुआ लगाने। बात बहुत फिर किछ बिल्कुल।
ते बाद कोई किछ नहीं। ऐरी की ऐरी। ते कसी अचानक डथ डुथ भाई गया ते तां सुसर बुन जने।
तो ताऊ सोसर लागना आठ लग गए लाग।
या अठिल ते या खाड़ जे सुसर।
हाँ जी तो और की कहा ता।
ज़्यादा भाई गया अच्छा अच्छा। और की की मसले हैं तू इस ग्रां और कोई प्रॉब्लम है नहीं कोई?
और मसले ता आप ज़्यादा सी न भना बोलते ज़्यादा से मतलब है ऐ चीज़ है ऐसी प्रॉब्लम। और की?
अच्छा अच्छा तो की बोलना चाहने तुसी बीएमओ है ना ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर बोना पूरे पाडरे हेड बोना से।
जी जी जी।
तस तू की गुजारिश है नहीं कि की की लो तुसी?
हे यार जय है कि medical assistant हावल हाय शाबाश।
अच्छा ते दवाई भी ठीक टाइम पे लो।
किस बराए नाम सिर्फ़ बहाना नहीं कि हमने डिस डिस्पेंसरी दे दी है। सिर्फ़ बहाना किया हो ना लेकिन यहाँ मुलाजिम हो ऐसा ललाओ और कहीं मौजूद नहीं निशा देवी ललाओ।
अच्छा। चलो। लहंगा। तो ये थी हकीकत ये थी हकीकत यहाँ चिट्टो गांव की, जहाँ पर हमने मकीमी बस, मकामी बसने की यहाँ पर बुज़ुर्ग हैं, उनसे भी बात करी और उन्होंने बहुत छोटे से लफ्ज़ों में एक बहुत बड़ी कहानी बयां करी है आज़ाद भारत की, जहाँ पर मैं अक्सर कहता हूँ कि चांद पे जाने की बात करते हैं, साइंस और साइंटिस्ट बनाने की बात करते हैं, बड़े बड़े रेल टनल खोले जाते हैं, लेकिन पहाड़ों के भीतर इन अंदर पहाड़ों की श्रृंखलाओं में ऐसे लोग रहते हैं जो मूलभूत सुविधाओं से अभी भी जो हैं सफ़र कर रहे हैं और परेशान हैं। लेकिन वो ये भी नहीं चाहते हैं कि हम पंचों और सरपंचों को जा कर के पकड़े, क्योंकि वो कहीं ना कहीं हिम्मत हार चुके हैं। और सबसे बड़ा कल्प्रिट कोई है तो यहाँ के चुने हुए जो नुमाइंदे हैं, चाहे वो पंच हैं, चाहे वो सरपंच हैं, चाहे वो मेंबर हैं, वो लोग सबसे पहले यहाँ पर ज़िम्मेदार हैं। उसके बाद जो है हमारे डिपार्टमेंट्स जो सीना ठोकते हैं कि ये भी उपलब्ध है, वो भी उपलब्ध है। ऐसे में हम अप्रिशिएट करते हैं आज निशा जी को, जो यहाँ पर इन लोगों की नीड्स को कैटर करने के लिए ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हाजिर रहती हैं और वहीं पर हम भक्षणा करते हैं और क्रिटिसाइज़ करते हैं डिपार्टमेंट मेडिकल को, लीडर्स को, चुने हुए नुमाइंदों को पाडर के लेवल पर और बीएमओ साहब की नज़रअंदाजगी को। हालांकि वहाँ पर भी सिस्टम ऐसा ही है कि बीएमओ साहब आते हैं जाते हैं। हमने देखा है पिछले छः महीनों से किसी बीएमओ को नहीं देखा था, सुनने में आया है नए बीएमओ साहब आए हैं और ये भी सुनने में आया है, मतलब we have heard very good things about him. हम बीएमओ साहब से ये गुहार और ये गुजारिश लगाते हैं कि साहब कृपया रूरल इंडिया के अंदर ऐसे गांव का ध्यान रखा जाए जहां पर लोग रोड से भी मरहूम हैं, क्योंकि रोड ही वो बेसिक चीज़ है जिसकी वजह से स्कूल में टीचर भी टाइम पे नहीं आ पाते, क्योंकि काफ़ी दूर से आना होता है, बारिश होती है, पहाड़ी इलाका है। तो रोड ही लेकर के वो मेन चीज़ है, वो मूलभूत सुविधा है जिसके चलते हर एक चीज़ जो है उपलब्ध कराई जा सकती है। रोड होती अगर तो यहाँ पर क्विकली स्टाफ भी आ जाता, रोड होती अगर यहाँ पर प्रॉपर नेटवर्क फंक्शनैलिटी और हर चीज़ होती। तो ऐसी ही और रिपोर्ट्स देखने के लिए देखते रहिए Paddarmachail। जय हिंद।